असलावलेकम स्टूरेंट्स हम डाइजेस्टिव स्ट्रेक्चर्स पढ़ रहे थे और इसमें जो शुरू में हम इन्वर्टिब्रेट्स देखेंगे और उसमें भी सबसे पहले प्रोटोजोड प्रोटोजोड जैसे फाइलम पोटेस्टा अब कहते हैं मनियादी तो प्रोटोजोड में भी आर्टोटॉफिक सेप्रोजोड और हेट्रोटॉफिक अब यह तीन टाम्स हैं आर्ट्रोटॉफिक वह एनिमल्स होते हैं जो अपने फूड़ खुद बनाते हैं जैसे ग्रीन प्लांट्स हैं और सेप् अपनी खुराग निए फोटोसिंटसिज नहीं कर सकते हैं बलके दूसरे एनिमल से और दूसरे प्लांट से अपनी खुराग असल कर सकते हैं जो आगे जाके फिर उसमें हेटरोट्रॉफ में हर्भी वोर्स भी होते हैं उसमें अमनी वोर भी होते हैं उसमें कार्नी वोर भी हो के नाम आपको आता हुगा परमेशियम बहुत अच्छी तरीके से आप जानते हैं सीली रियक्शन क्लेक्ट फूड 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 फूम दी इन्वार्मेंट इंटो बकल कावर्टी एंड साइटो सॉम साइटो सॉम अगर आपको याद है स्ट्रक्चर परमेशियम की तो सॉम उपने इंटो दी साइटोफ फेरेंग्स विच इलिच एंड इन्वीच इनलज के जा आपको हो जाती है ठेक है जी सो दी डिटेज फूड वूड जैना गर्देश गरता है and during this movement excess water is removed from the vacuole the contents are acidified and then made alkaline and the lysosome adds digestive enzymes तो जो पूरा process जो होता है digestion का वो start हो जाता है जी यह देखिए यह cytosome है और यहां से यह cytosome है यहां से food enter होता है और यह food vacuole बन जाता है यह pinch off हो जाता है यहां से और उसके बाद यह पूरी body के अंदर circulate करता है और lysosome इसके साथ attach हो जाते हैं ठीक है और जो digestion है inside the food vacuole वो होती रहती है और जो energy है वो animal use करता रहता है तो ultimately जो fecal matter बच जाता है जो undigested food material होता है उसे जो है defecate कर दिया जाता है तो यह यह process है जो आपने बहुत दफ़ा पढ़ चुके अच्छा उसके बाद इसके बाद आए यह एक डियाग्राम आप देख लीजिए बिलकुल वह बहुत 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 करते हैं यह जो ओपनिंग बंती इसको साइटोपाइच कहते हैं ठीक है अब इसके बाद आए यह एक डियाग्राम आप देख लीजिए बिलकुल वही यह बनाए गही है सीलियेट्स की यहां से फूड इंटर होता है यह साइटोफरंक्स है और यहां से यह डिटैच होके फूड वाक्वल बन जाता है स्टिक पियाच हो जाती है और उसके बाद यहां के पियाच एलकलाइन हो जाती है बिग्जैक्टली लाइक जैसे में स्टावंक के अंदर SD के protein digest हो जाती है फिर alkaline हो जाती है जहां पर protein भी digest होती है और carbohydrate भी और लिपर्स भी और ultimately साइटोपाइट से इसको बाहर निकाल दिया जाता है Thank you very much students और हम इतने रखेंगे और उसके बाद पिर हम next जो animal है यह group है हुआ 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 है